Hello everyone, good morning, warm welcome this channel, आपका चैनल, हम सबका channel Dr S K Singh. Myself Dr S K Singh, I have done my MBBS from Maulana Azad Medical College और आज एक नए चैप्टर से शुरुआत करने जा रहे हैं, that is structural organisation in animals. अभी तक इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो do subscribe. अगर आपका सपना है डॉक्टर बनना, अगर आपका सपना है डॉक्टर बनना तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करना। तो ये जो रेड कलर का बटन है उसे दबा दीजिए और नोटिफिकेशन में ऑल सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि आपको जब जब मैं वीडियो बनाऊं या जब लाइव आऊं तो आप सबको रूबरू हो सकूं और आप सबको एक भी चीज़ को ना मिस करें। अगर आप चाहते हैं क्वालिटी कंटेंट तो ज़रूर ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और अगर आप चाहते हैं अपने बायो में इम्प्रूव करना तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करना। टेलीग्राम का चैनल है Dr S K Singh, जो भी आज मैं पढ़ाऊंगा Dr S K Singh MAMC वाले चैनल पे आपको मिल जाएगा। तो टेलीग्राम पे टाइप करेंगे Dr S K Singh MAMC, आपको इसका PDF मिल जाएगा। मैं Unacademy पे लाइव पढ़ाता हूँ, आप Unacademy पे जाके टाइप करेंगे Dr S K Singh और वहाँ पे फॉलो कर लीजिएगा, फ्री लाइव अपडेट मिलता रहेगा NEET से रिलेटेड। और आपको पता है कि मैं Unacademy पे हर दिन सुबह नौ बजे और शाम को आठ बजे लाइव रहता हूँ, लाइव पढ़ाता हूँ, फ्री पढ़ाता हूँ। आप मेरे फ्री से भी बहुत सारा चीज़ कर सकते हैं। आपको ये पता होना चाहिए कि हम रैपिड रिवीजन सीरीज़ हमने स्टार्ट किया है जो डेली सुबह नौ बजे रहता है। और इनवाइट को Dr S K Singh, invite को Dr S K Singh लगा के मेरे इस आ, उससे जुड़ जाइएगा। और हमारा यहाँ पे based on the latest pattern chapter wise MCQ, आज हम कोई नया एमसीक्यू डिस्कस करेंगे, राइट। नया चैप्टर का एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। आज डिस्कस करेंगे पूरे प्लांट फिजियोलॉजी, पूरे प्लांट फिजियोलॉजी का एमसीक्यू डिस्कशन आज होगा, ठीक है। तो आज आप इससे जुड़ जाइएगा। फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिए। इनवाइट कोड है Dr S K Singh, हर वर्ड कैपिटल लेटर बिना किसी गैप के साथ। हम पीवाईक्यू भी करते हैं तो पीवाईक्यू का भी आपको फ़ायदा मिलेगा। तो काफ़ी मज़ेदार रहता है Unacademy पे, तो आप सब ज़रूर Unacademy का हिस्सा बनिए, ठीक है, और फ़ायदा उठाइए उसका। चलिए, तो आज हम नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं और नए चैप्टर में है हमारा आज that is structural organisation in animals, right. देखते हैं कौन कौन है। हेलो, हाय, हेलो, क्या हालचाल। हेलो निखिल राज, स्नेहा, रवि शर्मा। मुझे केमिस्ट्री नहीं समझ में आ रहा है, क्या करूं? केमिस्ट्री पढ़ो फिर, जो समझ में नहीं आ रहा है वो पढ़ो, समझ गए? जो समझ में नहीं आ रहा है वही पढ़ोगे ना।
ओके, आज काला ही काला, आज काला ही काला चलेगा। Hello Sneha, hello Mayank, hello Ravi, कैसे हो? फटाफट सेशन को लाइक ठोको, फटाफट सेशन को लाइक ठोको। हाँ जी, जी हाँ। Hello Varsha, hello Aditya, hello Neha, Amreen, Randhir, Divya, Pooja, Tinku Solanki, Mayank, Shruti, yes कैसे हो? Hello Krishna, hello Kiwi, hello Khushi, Abhijeet, Gayatri, Neha, Ravi, Aisha, Srishti, future doctor, hello. चलिए तो चलिए प्रारंभ करते हैं, ठीक है। सो, इतना छोटा का है, बड़ा हो जाओ, शाबाश। इतना बड़ा नहीं कह रहा था ये, थोड़ा सा। तो start with the tissue, start with the tissue, right, start with the tissue. आज कुछ गड़बड़ चल रहा है, लैग चल रहा है, देखो ये बड़ा कष्टदायी है। थोड़ा सा बड़ा करता हूँ, ज़्यादा ही हो जाता है। अब देखो ये क्या लिख रहा है, एक सेकंड दीजिएगा। मेरा यार हंस रहा बारिश की जाए, नीचे का है नहीं आ रहा। हम्म, start with the tissue, first start with the tissue. तो टिश्यू क्या होता है कि जब सेल आपस में, है ना, ये सेल है कोई, है ना, और ये सेल मल्टीपल टाइम डिवाइड करता है, है ना, सेल जब मल्टीपल टाइम डिवाइड करता है तो ये टिश्यू बनाता है। क्या बनाता है? टिश्यू बनाता है। तो ओरिजिन इसका बिल्कुल सिमिलर होना चाहिए, ओरिजिन इसका बिल्कुल सिमिलर होना चाहिए, राइट। ओरिजिन बिल्कुल इसका क्या होना चाहिए? सिमिलर होना चाहिए। पर्पल ले लो, ओरिजिन इसका सिमिलर होना चाहिए। और टिश्यू जो होता है एक स्पेसिफिक काम करता है। टिश्यू जो होता है क्या करता है? एक स्पेसिफिक काम करेगा, राइट। सो देखिए यहाँ डेफिनेशन लिखा है, a group of one और more types of cell having the similar origin and perform a specific function. एक कुछ स्पेसिफिक काम करते हैं, उसी को हम क्या बोलते हैं? टिश्यू बोलते हैं। They are called tissue. Animal tissue के बारे में बात करें, एनिमल टिश्यू के बारे में बात करें, ज़्यादा ही ऊपर भाग गया था। तो animal tissue, the structural of the cells vary according to, vary according to, according to their functions, therefore the tissue are different and they are broadly classified into the four type. हमारे एनिमल्स में बहुत ज़्यादा अलग-अलग टाइप के टिश्यू होते हैं, ठीक है। हमारे शरीर के हर एक पार्ट में, और इस पार्ट से क्वेश्चन NEET में आएगा ही आएगा, ठीक है। टिश्यू से हमेशा क्वेश्चन पूछा गया है और आता है।
तो, अ, बेसिकली क्या होता है कि the structural and, uh, the, the structure is very, ठीक है, एंड, uh, अलग-अलग टाइप के टिश्यू हमारे शरीर के अंदर होते हैं। यहाँ से क्वेश्चन उभर के आता है, देखिए कैसा। तो पहला क्वेश्चन, पहला आपको अभी अभी साथ के साथ याद करना है कि चार टाइप के हमारे टिश्यू होते हैं, है ना, फोर टाइप के टिश्यू होते हैं। बोलिए जरा एक बार, एपिथेलियल टिश्यू, जोर से बोलेंगे सारे लोग, epithelial tissue, yes, epithelial tissue. और दूसरा, दूसरा कनेक्टिव टिश्यू, कनेक्टिव टिश्यू, तीसरा मस्कुलर टिश्यू और चौथा न्यूरल टिश्यू। याद हो गया सबको? याद कर लेना, इस सेशन को याद करना है। Epithelial tissue, connective tissue, muscular tissue, neural tissue. Epithelial tissue, connective tissue, muscular tissue, neural tissue, बारी बारी से इनके बारे में डिस्कस करेंगे। एपिथेलियल नाम से ही पता चल रहा है, एपी का मतलब ऊपर, ठीक है, एपी का मतलब ऊपर, थीलियो का मतलब होता है ग्रो, जो ऊपर ऊपर ग्रो करें उसी को हम क्या बोलते हैं, एपिथेलियल बोलते हैं, ठीक है। तो एपी, एपी का मतलब अपॉन, मतलब किसी सरफेस के ऊपर, और थीलियो का मतलब होता है ग्रो। तो बेसिकली जितने भी एपिथेलियल टिश्यू होते हैं वो हमारे सरफेस, स्किन के सरफेस के ऊपर होंगे या कहीं और होंगे, तो सरफेस के ऊपर होते हैं। A tissue which grow upon the another tissue, है ना, the tissue which is grow upon the another tissue, किसी दूसरे के ऊपर ग्रो करते हैं। And epithelial is a tissue which is compose of one और more layer of cells, thus provided the covering और lining of most part of the body. तो जितने भी हमारे बॉडी के फंक्शंस होते हैं, है ना, बॉडी की कैविटी होती है, उन सारे कैविटी में हमारे एपिथेलियल टिश्यू की लाइनिंग होती है। ये क्वेश्चन आया हुआ है। तो on the basis of number, on the basis of number of cells layer, है ना, on the basis of number of cells layer, ये इसको दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, सिंपल एपिथेलियल और compound epithelial. Simple epithelial and compound epithelial. Simple epithelium में क्या होता है, they are compose of single layer of cell, single layer of cell, इसलिए इसका नाम पड़ा, इसलिए इसका नाम पड़ा क्या, सिंपल सेल्स, है ना। तो ये सिंपल सेल से बने होते हैं, इसलिए इसका नाम पड़ा सिंपल, सिंपल एपिथेलियल सेल्स, क्योंकि सिंगल लेयर से बना हुआ है। They are compose of two और more cells type, that is called compound epithelium. अब सिंपल एपिथेलियम के बारे में बात करते हैं। Function as a lining of body cavity, duct, duct मतलब पाइप और ट्यूब। तो जितने भी हमारे बॉडी के ट्यूब होते हैं, है ना, डक्ट होते हैं, पाइप होते हैं, उनकी कवरिंग को ये करता है simple epithelial tissue. On the basis of shape and structure modification, They are divided into the three types. Simple का ही squamous epithelium, cuboidal epithelium, columnar epithelium. ठीक है, कुछ आ रहा है समझ में? कि हमने क्या किया कि हमारे चार टिश्यू थे, उसमें से हम एपिथेलियल टिश्यू पढ़ रहे हैं। एपिथेलियल टिश्यू के दो प्रकार होते हैं, सिंपल, कंपाउंड। सिंपल में जो होता है, सिंपल, सिंपल जो होता है तो सिंपल एपिथेलियल टिश्यू और कंपाउंड एपिथेलियल टिश्यू। ठीक है, सिंपल का मतलब एक सेल से बन रहा है, कंपाउंड का मतलब एक से ज्यादा सेल से बन रहा है। सिंपल के भी तीन टाइप होते हैं, squamous epithelium, cuboidal epithelium, columnar epithelium. I hope कि रिकॉल कर पा रहे होंगे सारे चीज, साथ के साथ याद करिएगा। तो सिंपल एपिथेलियम का आप डायग्राम देख पा रहे हैं, they are very simple. The flattened cells, periphery इनकी जो होती है बिल्कुल फ्लैटेंड होती है, ठीक है, इनकी पेरिफेरी बिल्कुल फ्लैटेंड होती है। क्यूबाइडल क्यूब की तरह होते हैं ना, इनका पेरिफेरी देखिए ये बिल्कुल आपको कैसे दिखाई दे रहे हैं, क्यूब की तरह दिखाई दे रहे हैं, क्यूब की तरह दिखाई दे रहे हैं। And this one is a columnar, columnar में बिल्कुल टॉल सेल्स होते हैं। This is a columnar ciliated epithelium, क्योंकि यहाँ पे छोटे छोटे आपको क्या दिखाई दे रहे हैं, सीलिया दिखाई दे रहे हैं, है ना, कॉलमनार सिलिएटेड एपिथेलियम। इनके बारे में थोड़ा और बात करेंगे ऐसे टेबुलर फॉर्म में, ताकि आप चीजों को याद कर पाए, ठीक है। Squamous epithelium, cuboidal epithelium and columnar epithelium, ये सिंपल एपिथेलियल के type. Squamous epithelium, they are compose of single layer of flattened cells. आपने देखा कि इनके सेल्स जो होते हैं फ्लैटेंड होते हैं, flattened cells with irregular boundaries. इनके बाउंड्रीज इरेगुलर होती है, डायग्राम में देखा था, ये देखिए इनके डायग्राम में इरेगुलर बाउंड्रीज होती हैं, फ्लैटेंड इरेगुलर बाउंड्रीज। तो they are called simple cell, right? They are called simple epithelial cells. They are composed of single layer of flattened cells with the irregular boundaries. और ही क्वेश्चन आया है, एग्जाम्पल आया है, ठीक है, <clears throat> ये क्वेश्चन आया है, example wall of blood vessel and air sac of lung, ये दोनों से ही प्रश्न पूछा गया है। Wall of, wall of blood vessels and air sac of lungs, wall of blood vessel and air sac of the lungs. Now we have a cuboidal epithelium composed of single layer cube like structure, cube की तरह होते हैं। First is the duct of gland, the tubular part of nephron and epithelial cell of PCT. ये तीनों से क्वेश्चन आया है, ये जो लास्ट वाला देख रहे हैं NEET 2020 में आया है, ठीक है, सब यहीं से चोरी करते हैं मेरे नोट से। Cuboidal epithelium, they are composed of single layer of cube like cells, duct of glands, जितने भी ग्लैंड्स के डक्ट होते हैं उनमें मिलेंगे, Tubular part of nephron, tubular part of nephron में मिलते हैं और epithelial of PCT proximal convoluted tubules में मिलते हैं, राइट। कॉलमनार के बारे में बात करें तो कंपोज ऑफ टॉल सिलिंड्रिकल, जो आपने देखा था अभी, compose of tall cylindrical cells, their nucleus are located at the base, lining of stomach and intestine, lining of stomach and intestine, lining of stomach और इंटेस्टीन। तो मोस्ट प्रोबेबली मुझे लग रहा है कि ये आ जाएगा इस बार। इस बार इन्होंने पीसीटी पूछ लिया, अगले बार लाइनिंग पूछ लेंगे। इसलिए मैंने एक गेस पेपर निर्धारित किया है आप सबके लिए। गेस पेपर थोड़ा सा गेस करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। Guess paper for NEET 2021, 2021, ठीक है। और ये कब होने वाला है? ये थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे होने वाला है, ठीक है। दो वीक चलेगा, छह टेस्ट होंगे Unacademy के ऊपर, शाम को आठ बजे से लेके साढ़े नौ बजे तक, ठीक है। लाइव टेस्ट रहेगा, आप ओ एम आर शीट के साथ बैठेंगे, रियल टाइम रैंक प्रेडिक्टर होगा, मजा आने वाला है। मैंने जो एनटीए की तरफ से ओ एम आर शीट है, मैंने अपने टेलीग्राम पे पोस्ट किया है, आई होप कि आप सबको मिला होगा। मिला है? नहीं मिला है तो टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, Dr S K Singh MAMC ये टाइप करेंगे, आप टेलीग्राम से जुड़ जाएंगे और वहाँ पे जो एनटीए ने अभी अभी ओ एम आर शीट डाला है वो आपको मिल जाएगा। और गेस पेपर वाले मॉक टेस्ट में आपको आना है और आपको ज़बरदस्त तरीके से बेहतरीन मार्क्स स्कोर करना है। कंपाउंड एपिथेलियम के बारे में अब बात करते हैं, हमने सिंपल पढ़ लिया, ठीक है। फिर से रिकॉल करते हैं, चार एपिथेलियम कौन कौन से बोलो, कौन कौन से भाई, अरे बोलो, चलो फटाफट फ्लैशबैक में जाते हैं क्योंकि याद करना है हमें, है ना, याद करना है हमें, ठीक है। तो ये चार एपिथेलियम थे, एपिथेलियल, कनेक्टिव, मस्कुलर और न्यूरल, ठीक है। अभी तक हमने एपिथेलियल के बारे में पढ़ा। एपिथेलियल में दो टाइप के होते हैं, simple epithelium, compound epithelium. Simple का मतलब एक सेल से बना हो, कंपाउंड मतलब अभी हम पढ़े ही नहीं है, दो या दो से अधिक सेल से बना हो। सिंपल जहाँ पे खाली जगह होता है वहाँ लाइनिंग होती है। सिंपल के चार ती-, तीन होते हैं, वैसे चार भी होते हैं, ये सिलिएटेड अलग से आ जाएगा। Squamous epithelium, cuboidal epithelium, columnar epithelium और एक और हो सकता है कॉलमनार सिलिएटेड एपिथेलियम, बट आपको तीन रखना है। हमने तीनों के बारे में पढ़ा, स्क्वामस के बारे में पढ़ा, क्यूबाइडल के बारे में पढ़ा, कॉलमनार के बारे में पढ़ा और ट्यूबुलर फॉर्म में पढ़ा। स्क्वामस का एग्जाम्पल है wall of blood vessels, air sac of lungs. Squamous epithelium में सिंगल लेयर होता है, इरेगुलर बाउंड्रीज होती हैं। क्यूबाइडल में क्यूब की तरह होता है, डक्ट ऑफ ग्लैंड, जितने भी हमारे डक्ट ऑफ ग्लैंड हैं उनमें रहेगा। Tubular part of nephron and epithelial cell of duct. और यहाँ पे हमारा जो होता है जो हमारे ये होते हैं columnar cells, they are lining of stomach और intestine, right? Lining of stomach and, and intestine. Now we are talking about compound epithelium, ठीक है। कंपाउंड, अब नाम से ही पता चल रहा है कंपाउंड का मतलब है कि दो या दो से अधिक सेल से बना होगा, ठीक है। So they consist of two और more cell layer, right? It has a protective functional as it uh, does it in our skin. They are found in the dry surface of skin. ये dry surface of skin के ऊपर होगा। Occurrence is very important, the example is important. NEET में आपसे डेफिनेशन बहुत रेयरर पूछा जाता है, NEET में आपसे डायरेक्ट एग्जाम एग्जाम्पल पूछा जाता है कि कहाँ मिलते हैं और क्या काम करते हैं। मॉइस्ट सरफेस और ड्राई सरफेस दोनों पे होगा। बकल कैविटी पे भी हो सकता है, है ना, बकल कैविटी, फैरिंग्स जिससे यहाँ पे नीचे है ना, inner lining of the duct of the salivary gland and pancreatic gland. तो the occurrence is very important. कहाँ कहाँ अकर हो रहे हैं फिर से एक बार देखते हैं। Compound epithelium, dry surface, moist surface, buccal cavity, buccal cavity के अंदर जाएंगे pharynx, inner lining of ducts of salivary glands, ठीक है, and pancreatic duct, and pancreatic duct. इतना छोटा हो जाओगे हद से ज्यादा, ठीक है। तो ये समझ में आ गया आपको कहाँ कहाँ होते हैं। अब हम बात करते हैं the cell lining of blood vessels belong to the category of, the cell lining of blood vessel belong to the category of, yes please answer ठोको कमेंट के अंदर, शाबाश। पहला क्वेश्चन का आंसर क्या है? NEET में आया हुआ क्वेश्चन है, the cell lining of blood vessel belong to the category of, hmm it is a squamous epithelium. D पे मारो। विनीत, सुरेश, साहिबा, सगुफ्ता, अंकिता, शिवम, सुरेश, मयंक, सगुफ्ता, दिव्या, धानु, सृष्टि, क्या बात है, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। तो आंसर हो गया ये। दूसरा अगर क्वेश्चन है ये, है ना, थोड़ा सा ज्यादा बड़ा हो गया, हल्का सा छोटा हो जाओ, शाबाश। दूसरा क्वेश्चन है ये, दूसरा क्वेश्चन है कि the ciliated columnar, ciliated cilia वाले बात कर रहे हैं, the ciliated columnar epithelium cell in a human are known to occurring. अब सीलिया का काम क्या होगा? सीलिया जो है किसी चीज को पकड़ेगा, है ना। हमारे बॉडी में कोई भी चीज आ रहा है, कोई भी चीज आएगा तो पकड़ेगा, समझ रहे हो, पकड़ेगा। कौन पकड़ेगा?
Bronchioles and fallopian tubes, yes, D, D मारो बेटा, D for doctor, D option. तो ब्रोंकियोल्स में क्या होता है कि जब हम घूमते हैं, है ना, तो बहुत सारा एयर और एयर के साथ डस्ट से एक्सपोज होते हैं और वही डस्ट हमारे शरीर के अंदर जाएगा तो हमें नुकसान पहुंचाएगा। तो वहां पे सिलिएटेड सिलिया रहते हैं, वो डस्ट पार्टिकल्स को ट्रैप कर लेंगे और जब आप सुबह उठते हो तो खांसते हो तो that's called a mucociliary accelerator, वो बाहर निकल जाता है, मटेरियल बाहर निकल गया, आपके लंग्स सुरक्षित रह गए। फैलोपियन ट्यूब, जब एग है, मान लो ये मुट्ठी एग है बेटा, ये मुट्ठी नहीं है, ये, ये ओवरी है, ओवरी। अब इस ओवरी, ओवरी से अंडा बनता है हर महीने, लेफ्ट वाले ने बनाया, ठीक है, अंडा छोड़ा, तो फैलोपियन ट्यूब के अंदर इनर लाइनिंग में छोटे-छोटे सीलिया होते हैं, वो अंडे को खींचेंगे, खींच लिया, और फिर वेट करेंगे कि आ जाओ, कब स्पर्म आएगा, कब स्पर्म आएगा, और स्पर्म आएगा तो संगम हो जाएगा। बोल राधा बोल, संगम होगा कि नहीं? Answer will be C, answer will be C, C for cat. Bronchioles and fallopian tubes, answer मारो सी के ऊपर। अब हम सिलिएटेड एपिथेलियम, जो अभी लास्ट वाला हमने करा था, लास्ट वाला करा था ना, लास्ट वाला, हाँ जी, जिसके ऊपर छोटे-छोटे सीलिया थे, तो हमने पहले ही क्वेश्चन पूछ लिया और चेक किया कि तुम लोगों को कुछ आता होता है भी है कि नहीं है, ठीक है, बट आता है, बहुत बढ़िया। तो ये प-, पढ़ा के अगर क्वेश्चन पूछता तो सारे लोग बता देते, वेरी गुड। तो सिलिएटेड एपिथेलियम, कॉलमनार और क्यूबाइडल सेल्स बियर अ सीलिया। बेटा Dr S K Singh के स्टूडेंट हो यार, तुम हल्के में क्यों ले रहे हो? कॉलमनार डॉक्टर से पढ़ के डॉक्टर नहीं बनोगे तो क्या करोगे जिंदगी के अंदर, समझ गए? तो कॉलमनार और cuboidal cells bear a cilia on their free surface called ciliated epithelium, ठीक है। तो इसके ऊपर जो है छोटे-छोटे सीलिया होते हैं, इससे, है ना, सीलिया होते हैं, और ये सीलिया मूवमेंट में बहुत इनका अहम रोल होता है। Their function is to be move a particles और mucus in a specific direction. तो इनका काम है, आप जैसे फैलोपियन ट्यूब में इस्थमस से एम्पुला की तरफ एग को खींचना, आ, जो हमने सांस लिया है उसको थोड़े पोस्टीरियर तरफ, तरफ से खींचना, है ना। They are found in the, uh, hollow organ like a bronchioles and fallopian tubes. ये जितने भी होलो ऑर्गन हैं उनमें पाए जाते हैं, है ना, जितने भी होलो ऑर्गन हैं उनमें ये पाए जाते हैं। तो जितने भी होलो ऑर्गन हैं, जैसे मैंने अभी क्वेश्चन पूछा था आपसे, some of the columnar और cuboidal cells get specialized for the secretions and they are called glandular epithelium. कुछ हमारे कॉलमनार और क्यूबाइडल सेल जो लास्ट वाले थे, कुछ हमारे कॉलमनार और क्यूबाइडल सेल जो लास्ट वाले थे वो स्पेशलाइज्ड हो गए हैं और किसमें बदल गए हैं, ग्लैंडुलर एपिथेलियम में बदल गए हैं, ग्लैंडुलर एपिथेलियम में बदल गए हैं, ठीक है। समझ में आया तो बोलो हाँ, नहीं समझ में आया तो बोलो ना।
हाँ ही बोलना बेटा, ना नहीं बोलना है। आइए जल्दी से रिवीजन करते हैं, टक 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 टक, ताकि जो है हमें याद हो जाए। ठीक है, फोकस बनाइएगा, सिर्फ पांच से भी कम मिनट में हम पूरा रिवीजन करेंगे। टिश्यू का मतलब होता है कि सेल्स के आ, और सिमिलर सेल्स, सिमिलर जो सेल होते हैं आ, वो डिवाइड होकर टिश्यू बनाते हैं और टिश्यू का एक अपना अलग से काम होता है। हमारे चार टाइप के टिश्यू होते हैं, एपिथेलियल, कनेक्टिव, मस्कुलर और न्यूरल। अभी तक हमने एपिथेलियल के बारे में ही थोड़ा बहुत पढ़ा था। एपिथेलियल का मतलब जो ऊपर पाए जाते हैं, ऊपर ग्रो होते हैं। Epithelial tissue is compose of one और more layer that is provided the covering provide करता है। और इसके बेसिस पे दो टाइप के एपिथेलियल टिश्यू होते हैं, सिंपल और कंपाउंड। सिंपल का मतलब वो सिंगल लेयर से बनेगा, है ना, और कंपाउंड का मतलब दो या दो से अधिक लेयर से बनेगा। Simple on the basis of shape and structure modify and function of the cells, modification of cells. Simple के तीन टाइप होते हैं, स्क्वामस, क्यूबाइडल, कॉलमनार और एक और भी अभी बताया था that is called columnar with ciliated epithelium. Squamous में देखेंगे आप तो इसकी जो वॉल होते हैं ये रेगुलर होते हैं, फ्लैटेंड होते हैं। कॉलमनार क्यूबाइडल में क्यूब की तरह होते हैं और कॉलमनार में काफी बड़े होते हैं और सिलिएटेड में ऊपर सीलिया आपको नजर आ रहे हैं। तीनों में अंतर अगर देखेंगे तो squamous epithelium they are compose of single layer of flattened cells with a irregular boundary. An example is wall of blood vessel and air sac of lungs. Cuboidal epithelium, they are composed of the single layer of cube cell, duct of the gland, tubular part of nephron or epithelial cell of PCT, proximal convoluted tubules. Columnar epithelium, they are composed of the tall and cylindrical cells and their nuclei and located at the base, lining of a stomach and intestine. Lining of a stomach and intestine. Compound epithelium दो या दो से अधिक सेल से बने होते हैं। Dry surface, moist surface, buccal cavity, pharynx, lining, lining of, uh, lining of duct, salivary gland, pancreatic gland पे प्रेजेंट होते हैं। हमने एक क्वेश्चन भी करा था। और सिलेटेड एपिथेलियम जो होते हैं, ये हमने क्वेश्चन कर लिया था। फिर ciliated epithelium, uh, ciliated epithelium, the columnar और cuboidal cells bear a cilia on the top of the cells and their function is to move a particles with a specific direction. They are found in the hollow organ like the bronchioles and fallopian tube, and some of the columnar cells are specialized to form a glandular cells. मजा आ गया, सबको याद हो गया। यस और नो लिखेंगे, यस और नो लिखेंगे, लिखिए, लिखो बेटा, लिखे जो तुझे ओ तेरी याद में हजार रंग। अबे लिखो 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 लिखो, कौन सा कलर लें समझ नहीं आता है। चलो पिंक ले लेते हैं, पिंक ले लेते हैं, ले लिया पिंक। यस अंसारी जी, सुरेश, मयंक, सुनैना, रोहन, आयुष, विनीत, मयंक, सुनैना, सगुफ्ता, राम रंजन, क्या बात है, सलमान, जूही खान, मरियम, वाव, अब्दुल, धानु, ग्रेट, दिव्या, सोनी, अंकित, क्या बात, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। तो आइए ग्लैंडुलर की तरफ आगे बढ़ते हैं। याद होना चाहिए बेसिकली आप पढ़ाई कर रहे हैं, हमेशा आप अपने ब्रेन को इस कदर ट्रेन करिए कि जो भी चीज़ पढ़े उसे एक ही बार में याद कर ले। ब्रेन को कहेंगे नहीं हम तो रिवीजन करेंगे बाद में, तो ब्रेन इतना अटेंटिव होगा ही नहीं, उसको पता है कि फिर से एक बार दोहराएगा ये बच्चा, हाँ अटेंटिव का क्या, कमेंट में फोकस मारो, है ना। तो इसलिए ब्रेन को कहिए कि नहीं बेटा याद करना है और अभी याद करना है, हमारे पास टाइम नहीं है, उनको फिजिक्स केमिस्ट्री भी तो पढ़ना है। तो सम ऑफ द कॉलमनार और cuboidal, sum of the columnar और cuboidal cells get specialized and their secretion is called glandular epithelium. The secretion is called glandular epithelium, right? There are two types, unicellular and multicellular. Unicellular and multicellular. Unicellular में हमारा goblet cells, they are present in the inside the alimentary canal. Goblet cells, they are present inside the alimentary canal. Alimentary canal के पास रहता है, right? और uh, multicellular, they are cluster cells, they are present in the salivary gland, right? Types of gland on the basis of number of cells, तो उसको ऐसे डिवाइड करते हैं। अब देखिए type of gland on the basis of presence और एब्सेंस ऑफ सिक्रेटरी डक्ट। आपको पता है कि टोटल दो टाइप के ग्लैंड्स होते हैं, है ना, exocrine gland, endocrine gland. Exocrine gland जिसके में डक्ट होता है, अपना सिक्रेशन किसी कैविटी में भेजता है, और एंडोक्राइन ग्लैंड जिसमें डक्ट नहीं होता है, उसका सारा का सारा सिक्रेशन जो है ब्लड में जाता है, है ना, डिफ्यूजन के थ्रू जाता है। तो एक्सोक्राइन ग्लैंड और एंडोक्राइन ग्लैंड, तो endocrine you know very well, there are ductless gland, the secretion, secretory duct is absent, discharge their secretion product directly into the blood. Pituitary gland, thyroid gland, बहुत सारे एग्जाम्पल हमारे होते हैं। Exocrine gland, yes, they have a secretory duct is present, mucus, saliva, ear wax, milk, enzymes, salivary, mammary gland, ये सारे ये हमारे एक्सोक्राइन ग्लैंड में आते हैं। एक और ग्लैंड होता है that is called mix gland and this is called heterocrine gland. This is called heterocrine gland. इनके फंक्शंस मिक्स होते हैं। कभी-कभी ये तो आ, जैसे नहीं होता कि बहुत बार बच्चे कहते हैं कि सर कभी-कभी तो बड़ा हंसता है, है ना, बहुत केयरिंग है, बहुत मतलब है ना, और फ़ोन भी जब मैं मना कर देता हूँ या कर देती हूँ तो फ़ोन भी नहीं करता। और कभी-कभी क्या होता है कि फ़ोन पे फ़ोन किए जाता है, है ना, जब आप पढ़ा रहे हो तभी फ़ोन कर रहा है, है ना, और पूछा भी नहीं कि तुमने खाना खाया नहीं खाया, बाबू ने खाना खाया नहीं खाया, है ना, पता नहीं क्या उसके दिमाग में है, कुछ न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है, दूर रहिए, डॉक्टर बनिए। तो ये ऐसे ही मिक्स ग्लैंड होते हैं। कभी-कभी तो ये होता है कि एंजाइम सिक्रीट करेंगे, फिर कभी-कभी होता है कि हार्मोन सिक्रीट कर देते हैं लोग, इनका कुछ पता ही नहीं है, है ना, इनका कुछ पता ही नहीं है। तो बोथ एंडोक्राइन पार्ट और exocrine plant part and they are present. Example is pancreatic gland, this is called heterocrine gland. तो कभी एंजाइम प्रोड्यूस करेगा तो कभी हार्मोन प्रोड्यूस करेगा, तो इसका नहीं पता है क्या करेगा भाई। आइए आगे चलते हैं। तो type of gland on the basis of nature and secretion. तो पहला ग्लैंड होता है that is called merocrine gland, epicrine gland, eccrine, ठीक है। तो मेरी एक मीटिंग है 12 बजे, ठीक है, सो इसका आगे का कल हम 11 बजे शुरू करेंगे, ठीक है, उपस्थित रहिएगा। और वन गो में तो नहीं हो पाएगा, ठीक है, कोई भी चैप्टर वन गो में मेरी बस की बात नहीं है कि एक ही मतलब नहीं करा पाता हूँ मैं। तो बस आज के लिए यही, और बस क्वालिटी मिलेगा इतना श्योर है, मज़ा आएगा इतना श्योर है, और याद होगा ये भी श्योर है। तो मिलते हैं आज 8 बजे। प्लांट फिजियोलॉजी को अच्छे से कंप्लीट कर लीजिएगा।